तेलंगाना के Munugode Mein Trs पार्टी के कैंडिडेट के प्रभाकर रेड्डी बने सिकंदर। भक्तों की पार्टी बीजेपी को बाय इलेक्शन में हुई शर्मनाक हार। सेक्युलरिज्म की हुई जीत, अवाम ने दिखा दिया भाजपा को इनका अपना असली चेहरा। हिंदू मुसलमान वाली पॉलिटिक्स यहाँ नहीं चलेगी। जी हाँ, तीन नवंबर जुमेरात भरी मुराद वाले दिन हुई पोलिंग में मुनगुड़ों की आवाम ने भक्तों की पार्टी बीजेपी को भगा भगा कर हरा दिया है और यहाँ के सेक्युलर चीफ मिनिस्टर केसीआर की पार्टी के उम्मीदवार के प्रभाकर रेड्डी की दस हज़ार फिफ्टी नाइन वोटों से कामयाबी भी हो चुकी है और यह कामयाबी एक सेक्युलरिज्म की जीती जागती मिसाल भी बन चुकी है, क्योंकि पिछले कुछ सालों से हमारे सेक्युलर मुल्क भारत में नफ़रत की पॉलिटिक्स खेलते हुए भाजपा वाले देश को दूसरे बहुत सारे छोटे कंट्रीज से भी पीछे ले जाकर खड़ा कर चुके हैं और अब इनकी नज़रें यहाँ तेलंगाना स्टेट में जमी हुई है और यहाँ भी वही जहरीली और नफ़रत वाली सियासत खेलने की कोशिश करते हुए एक सदक़े के कौवे को यहाँ की आवाम पर से वार कर फेंक दिया गया है, जो हमेशा से बेकार के काय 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 करते हुए यहाँ के सेक्युलर लोगों में दरार डालने की कोशिश भी कर रहा है, क्योंकि यहाँ पर बीजेपी के कुछ सीनियर और सेक्युलर लीडर्स जैसे कि Kishan Reddy, Bandaru Dattatreya, doctor Laxman, former MLC N Ramachandra Rao के अलावा दूसरे भी मौजूद हैं, मगर आज तक भी इन कायदीन ने कभी भी हिंदू मुसलमान वाली सियासत नहीं खेली और ये लीडर्स हमेशा से ही मुसलमानों के काम भी करते हुए आ रहे हैं। इसी वजह से भी सदक़े के इस कौवे को Bandi पर भेजा जा रहा है। एक काला लिंडू था जो बहुत उछला करता था और हर थोड़े दिन को आवाज़ें पुकारे भी किया करता था, मगर अब इसकी आवाज़ें निकलने वाली तमाम सुराखें जेल में रहने की वजह से बंद भी हो चुकी है। इसके अलावा भक्तों के ये लीडर्स अपने पर्सनल बेनिफिट्स के लिए तेलंगाना स्टेट में से केसीआर जैसे एक सेक्युलर लीडर की हुकूमत को भी ख़त्म करने की कोशिश में लगे हुए हैं और इसीलिए भी मुनगुड़ू से कोमटी रेड्डी राजगोपाल रेड्डी को जबरन डरा धमका कर ब्लैकमेलिंग वाली पॉलिसी अडॉप्ट करते हुए अपनी पार्टी में शामिल करवाया था, मगर मुनगुड़ू की आवाम ने भक्तों की पार्टी बीजेपी को हराकर हमारे सेक्युलर मुल्क हिंदुस्तान की आवाम को बहुत बड़ा मैसेज भेज दिया है, क्योंकि मुनगुड़ू की आवाम भी ऐसी फ़िरका परस्त हुकूमत को पसंद नहीं कर रही है। हालांकि कोमटी रेड्डी राजगोपाल रेड्डी और उनके बड़े भाई एमपी कोमटी रेड्डी वेंकट रेड्डी का यहाँ की आवाम पर अच्छा खासा रुआब और दबदबा भी कायम है और रेड्डी ब्रदर्स को आवाम भी चाहती है। इसीलिए भी भक्ता ये सोचे थे कि कोमटी रेड्डी राजगोपाल रेड्डी के ज़रिए यहाँ से जीत हासिल करके केसीआर के ऊपर प्रेशर बिल्डअप करेंगे, मगर मुनगुड़ू की आवाम ने एक नई तारीख बना डाली। हालांकि भक्तों के लीडर्स ने इस बाई इलेक्शन को जीतने के लिए सवा करोड़ों रुपए की रकम को खर्चा भी कर चुके हैं और शराब, चिकन, मटन को तो हर रोज़ पार्टी कर रहे थे, मगर मुनगुड़ू के सेक्युलर लोगों ने इन सब चीज़ों को चलने नहीं दिया और टीआरएस हुकूमत के काम से मुतासिर होकर इन्हें कामयाब कर दिया, जिससे ये समझ में आ रहा है कि यहाँ की आवाम भी बीजेपी को पसंद नहीं कर रही है, इसीलिए टीआरएस के कैंडिडेट के प्रभाकर रेड्डी की जीत हो चुकी है, जिसके बाद से टीआरएस पार्टी के बड़े बड़े लीडर्स और वर्कर्स ने जीत का जमकर जश्न भी मनाया और पटाखे वगैरह छोड़कर भक्तों की जले हुए पर दबाकर नमक भी लगड़ दिया। जिस पर आप सबका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में ज़रूर जवाब देना।